नमस्कार दोस्तों, मैं सुमित मिश्रा स्वागत करता हूं एक बार फिर से आप सभी का mjt education में। दोस्तों, जैसा कि आप जानते हो यूपी के भी बहुत सारे एग्जाम्स लगे हुए हैं, UPP का तो बिल्कुल नजदीक ही आ गया है। ऐसे में उत्तर प्रदेश स्पेशल करंट अफेयर का महत्व बहुत ज्यादा बढ़ जाता है। आप लोग के लिए मैं most important UP special current affair लेकर आ चुका हूं आप लोग की डिमांड पर। तो उत्तर प्रदेश करंट अफेयर, जैसे कि आप जानते हो, पिछले भी एग्जाम्स में हंड्रेड परसेंट क्वेश्चन मैंने फंसाए थे, इस बार भी आपको हंड्रेड परसेंट क्वेश्चन देखने को मिलेंगे। बहुत ही ध्यान से आपको वीडियो देखना है, हर एक क्वेश्चन को मैं डिटेल में आपको एक्सप्लेन करने वाला हूं। हो सकता है ये वीडियो दो पार्ट में जाए, हो सकता है एक ही पार्ट में हो, तो आप जो है इसको एंड तक देखिएगा। कोशिश रहेगी दो पार्ट में एक पार्ट और इसके बाद लाऊं और पूरा अच्छे से कवर कराऊं। आप लोग का अगर रिस्पांस अच्छा रहा तो यूपी का स्टैटिक भी मैं करा दूंगा आपका, तो उससे भी आप तैयार कर लेना, ठीक है। खास करके जो UPP वाले बच्चे हैं उनके लिए यूपी स्टैटिक gk भी करा दिया जाएगा। फिलहाल UP special current affair पेश है आपके लिए। वीडियो को फटाफट से लाइक शेयर कर दो। वीडियो को लाइक करोगे ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के पास पहुंचेगी। जब ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के पास पहुंचेगी वीडियो तो मुझे लगेगा कि रिस्पॉन्स अच्छा आ रहा है, तो अगला पार्ट और जल्द ही आएगा, ठीक है। चलिए, और चैनल पर नए हो तो भाई सब्सक्राइब कर दो, क्योंकि ऐसे कंटेंट आपको मिलते रहेंगे। बिना किसी देरी के शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन आपके सामने स्क्रीन पर। अयोध्या में बने भगवान राम मंदिर की निम्न में से कौन सी एक विशेषता नहीं है? शुरुआत जय श्री राम बोल करके करते हैं। बताइए इनमें से कौन सी एक विशेषता अयोध्या में बने भगवान राम मंदिर की नहीं है? ऑप्शन ए, बहुत ही ध्यान से पढ़िएगा। ऑप्शन ए है राम मंदिर तीन फ्लोर का है और हर मंजिल बीस फीट की है। ये सही है, ये सही कथन है। यहाँ पूछ रहा है कि निम्न में से कौन सी एक विशेषता नहीं है, ध्यान रखना। इस मंदिर में स्टील या लोहे का बिल्कुल इस्तेमाल नहीं किया गया है, बिल्कुल नहीं। जितने भी प्राचीन मंदिर हुआ करते थे उसी के तर्ज पर इसे भी बनाया गया है। प्राचीन मंदिरों में कभी भी लोहे, सीमेंट और सरिया इन सब का यूज नहीं किया जाता था। इसमें भी लोहा, स्टील, सीमेंट इन सब का यूज नहीं किया गया है, ठीक है ना। इसको भी उसी ढांचे में बनाया गया है। अभी मैं और फैक्ट बताऊंगा इससे रिलेटेड। तो इसमें भी लोहे का बिल्कुल इस्तेमाल नहीं किया गया। मुख्य मंदिर में राजस्थान के भरतपुर जिले से आए गुलाबी बलुआ पत्थर का इस्तेमाल हुआ है, बिल्कुल सही है। ये भी राजस्थान के भरतपुर जिले से गुलाबी बलुआ पत्थर का निर्माण हुआ है। तो ये तीन पॉइंट तो आपको राम मंदिर से पॉजिटिव मिल गए। इस मंदिर में ईरान से लाए गए शालिग्राम पत्थर का पत्थर का इस्तेमाल हुआ है? नहीं, शालिग्राम पत्थर का इस्तेमाल तो हुआ है लेकिन ईरान से नहीं लाया गया है, वो वो लाया गया है नेपाल से, ठीक है ना। क्वेश्चन टफ ना लगे, इस क्वेश्चन को इस प्रकार इसलिए लिखा गया है जिससे आपको ज्यादा से ज्यादा पॉइंट कवर कराया जाए, ठीक है ना। तो घबराना मत, क्वेश्चन टफ नहीं है। चलो, तो ईरान की जगह यहाँ पर नेपाल कर लेना। नेपाल से नेपाल की गंडकी नदी, नेपाल की गंडकी नदी जो है नदी, यहां से शालिग्राम पत्थर लाए गए हैं और उससे मूर्ति बनाई गई, ठीक है। एक बात और, मैं आपको कुछ और अयोध्या राम मंदिर से कुछ पॉइंट लिख देता हूं। अयोध्या राम मंदिर से रिलेटेड कुछ पॉइंट मैं लिख देता हूं। श्री राम मंदिर, ठीक है ना। तो देखो पहला पॉइंट तो ये है दोस्त, ये मंदिर है कहाँ पर, स्थान कहाँ पर है। तो जहाँ रामलला का जन्म हुआ था, जन्म स्थान था अयोध्या, जिसका नाम पहले, जिले का नाम पहले फैजाबाद था, बदल करके अब अयोध्या कर दिया गया है, ठीक है ना। अयोध्या उत्तर प्रदेश में पड़ता है, उत्तर प्रदेश में पड़ता है, ठीक है। उत्तर प्रदेश वाले तो सब लोग इसको अच्छे से जान ही रहे होंगे। अब इसमें मंदिर जो बना गया है, मंदिर जो बना है, मंदिर ये जो बना है, ये पूछा जाएगा आपसे किस पद्धति पर है, ठीक है ना, किस कला शैली का है। तो मंदिर शैली जो है, मंदिर शैली जो है दोस्त, इसको याद रखना बहुत इंपॉर्टेंट है। मंदिर शैली जो है ये है नागर शैली, नागर शैली, ठीक है ना, नागर शैली। दक्षिण भारत के जितने मंदिर होते हैं द्रविड़न शैली के होते हैं, द्रविड़ शैली के होते हैं। उत्तर भारत के अमूमन मंदिर नागर शैली में आपको बने हुए दिखाई पड़ जाएंगे, ठीक है। तो ये नागर शैली में बना हुआ है श्री राम मंदिर, याद रखना अयोध्या में। यू एक बी ए पी एस हिंदू मंदिर अभी यूएई में बना है, वो भी नागर शैली में ही बना है। नागर शैली की खास विशेषता ये होती है कि एक चबूतरा बनता है आगे और उस चबूतरे पर चढ़ करके जाना होता है, तब फिर मुख्य द्वार होता है, अंदर गर्भगृह होता है, ये उसका ढांचा होता है और गुंबदनुमा बना होता है। ये उसके कुछ एग्जाम्पल्स हैं, ठीक है ना, मतलब पहचानने का तरीका है कि नागर शैली है कि नहीं, ठीक है। चलो, मंदिर शैली नागर है। लागत कितनी आई है बनाने में, लागत कितनी आई है बनाने में, तो आप कहोगे 1800 करोड़ रुपए अभी तक खर्च किए गए हैं, लेकिन और भी खर्च किए जाने हैं, ठीक है। श्री राम मंदिर ट्रस्ट जो है, अयोध्या श्री राम मंदिर ट्रस्ट, उसके द्वारा बनाया जा रहा है। ध्यान रहे, कोई गवर्नमेंट नहीं बना रही है, कोई संस्था, कोई वैसा आ, मतलब कोई पब्लिक नहीं बना रही है, इसको श्री राम मंदिर ट्रस्ट को जिम्मेदारी सौंपी गई है, उस ट्रस्ट के थ्रू बनवाया जा रहा है। जो आप लोग दान दक्षिणा दान कुछ करते हो वो सब इस ट्रस्ट में जाता है। जो वहाँ की सिक्योरिटी है, जो वहाँ की सुविधाएं हैं, वो ट्रस्ट के द्वारा ऑपरेट की जाती हैं, ठीक है ना। हाँ, गृह मंत्रालय से सिक्योरिटी मांगी जाती है, तो कभी सीआरपीएफ, कभी सीआईएसएफ, ये सब भी जवान वहाँ पर सिक्योरिटी में लगते हैं। चलिए, खैर वो सब नहीं पूछा जाएगा। यहाँ पर आपका ये पूछा जाएगा मंदिर, आप बताओ जो मूर्ति बनाई गई है वो मूर्ति किसने बनाई है, ठीक है ना, मूर्तिकार कौन है, मूर्तिकार कौन है। तो अयोध्या, अयोध्या रामलला के जो मूर्ति बनाई गई है वो मूर्ति बनाई है अरुण योगी राज ने, अरुण योगी राज ने। ये ध्यान रखना, एक एक पॉइंट इंपॉर्टेंट है, यहाँ से सब जगह से क्वेश्चन बन सकता है। कहाँ के हैं भाई ये? ये हैं कर्नाटक के। कहाँ के हैं? कर्नाटक के हैं अरुण रोगी योगी राज, उन्होंने ये मूर्ति बनाई हुई है। और इस मंदिर में किन किन पत्थरों का इस्तेमाल किया गया है तो आप बताओगे, राजस्थान के भरतपुर जिले से लाए गए गुलाबी बलुआ पत्थर का इस्तेमाल किया गया है मुख्य मंदिर में, और शालीग्राम पत्थर का यूज किया गया है वहां की मूर्ति को बनाने में, ठीक है ना। देखो शालीग्राम पत्थर ना, उसमें कहा जाता है कि ये भगवान विष्णु का अवशेष है कुछ। तो यहाँ पर देखो भरतपुर जिले से गुलाबी बलुआ पत्थर लाया गया है, ये मुख्य मंदिर में इसका इसका यूज किया गया है। और शालीग्राम पत्थर जहाँ कहाँ से लाया गया है, नेपाल से लाया गया है, ठीक है। ये दोनों ही याद रखना आपको, इंपॉर्टेंट पॉइंट है, ठीक। अब अगले क्वेश्चन पर आ जाते हैं। अगला, हाल ही में पीएम मोदी ने अयोध्या में कितनी अमृत भारत और वंदे भारत ट्रेनों का उद्घाटन किया है? तो पीएम मोदी ने अयोध्या में अभी दो अमृत भारत और छह वंदे भारत एक्सप्रेस का उद्घाटन किया है। दो अमृत भारत और छह वंदे भारत एक्सप्रेस, ये भारत में ट्रेनों की क्वालिटीज हैं, टाइप है, ठीक है ना। इसमें ज्यादा कुछ डिटेल बताने के लिए है नहीं, आप ये जानो। उत्तर प्रदेश स्पेशल करंट अफेयर पूछा जाएगा अगर, तो इस बार कम से कम आप समझ लीजिएगा, अगर मान लीजिए दस क्वेश्चन करंट अफेयर का आता है तो उसमें से चार क्वेश्चन आप अयोध्या से ले लेना, फिक्स है। चार से पांच क्वेश्चन भी आ जाए तो कोई उसमें बड़ी बात नहीं है, क्योंकि इतनी ज्यादा योजना परियोजना और इतने ज्यादा क्वेश्चन, इतने ज्यादा डेवलपमेंट हुई हैं कि उनसे क्वेश्चन बनना तय है, ठीक है। चलिए, तो ये ध्यान रखना। अगला क्वेश्चन आते हैं, भारत का पहला पूर्ण बालिका सैनिक स्कूल कहाँ पर खोला गया है? भारत का पहला पूर्णतया बालिका सैनिक स्कूल ये कहाँ खुला है? तो दोस्तों ये खुला है उत्तर प्रदेश के वृंदावन में, ठीक है ना। वृंदावन, वृंदावन वैसे पड़ता है मथुरा में ही, ठीक है ना, मथुरा में ही पड़ता है। यहाँ पर दोनों हो गया है, देखो ये मथुरा और ये दोनों ऑप्शन में दे दिया। वृंदावन मथुरा में, मथुरा में इसका उद्घाटन किया गया। पूर्ण बालिका सैनिक स्कूल है, पूरी तरीके से सैनिक स्कूल जो बालिकाओं के लिए डेडिकेटेड रूप से है। इसका उद्घाटन किया किसने? रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने। उद्घाटन किसने किया भाई? रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने, राजनाथ सिंह, ठीक है, राजनाथ सिंह जी, ठीक है। पूर्ण बालिका ये सैनिक स्कूल है। अगला, उत्तर प्रदेश के पहले फ्लोटिंग रेस्टोरेंट का उद्घाटन कहाँ किया गया? अब इससे दो टाइप से क्वेश्चन बन सकते हैं। पूछेगा आपसे कि ये उत्तर प्रदेश का पहला फ्लोटिंग रेस्टोरेंट जो है ये बताइए किस नदी पर ये चलाया गया है, शुरू किया गया है। तो नदी भी पूछी जाएगी, ध्यान रखना। और किस जिले में है, तो ये तो यह क्वेश्चन ही है। तो फ्लोटिंग रेस्टोरेंट सबसे पहले किस जिले में चलाया गया, तो आप बताओगे प्रयागराज में। अब प्रयागराज में सुनते ही लोग तुरंत गंगा नदी लगा देते हैं, ठीक है। जिसको प्रयागराज याद होगा वो सोचेगा, अगर ये क्वेश्चन पढ़ के गया इसे वन लाइनर के रूप में, तो वो सोचेगा भैया गंगा लगा देना, लेकिन नहीं, गंगा यमुना का संगम होता है, आप जानते हो गंगा यमुना और सरस्वती, सरस्वती इन तीन नदियों का संगम होता है प्रयागराज में। और इस संगम को क्या कहते हैं? पिछली बार के यूपी पुलिस के ही एग्जाम में पूछा गया था, इस बार वाले नहीं, इससे पहले वाले में जो UPP के एग्जाम में ही पूछा गया था कि बताइए त्रिवेणी संगम कहाँ पर स्थित है। बहुत सारे बच्चे गलत कर गए, बहुत सारे लोग। त्रिवेणी कहाँ पर स्थित है? तो त्रिवेणी संगम है प्रयागराज में, और ये त्रिवेणी जो है ये यही कहलाता है, त्रिवेणी संगम यही कहलाता है, यही कहलाता है जहां गंगा यमुना सरस्वती का मेल होता है, और वो जगह है प्रयागराज, ठीक है। त्रिवेणी संगम कहाँ है भैया? प्रयागराज में है, प्रयागराज में है। ध्यान रखना, ये क्वेश्चन बना हुआ था पिछली बार। फिलहाल ये फ्लोटिंग रेस्टोरेंट जो है ये कहाँ खोला गया है? तो ये आप बोलोगे, बोलोगे यमुना नदी पर, यमुना नदी पर, ठीक है ना। तो इस क्वेश्चन का ये रहेगा आंसर अगर नदी पूछा जाए तो। ये तो एक्स्ट्रा पॉइंट है, इसको ध्यान रखना। गंगा यमुना सरस्वती के संगम को क्या कहते हैं? त्रिवेणी संगम कहते हैं। अच्छा, वहीं त्रिवेणी संगम के पास में ही बगल में अकबर का किला है। जो लोग रहते होंगे इलाहाबाद में तैयारी कर रहे होंगे वो लोग कभी गए भी होंगे संगम में, है ना। संगम गए हो तो संगम में वहीं पर इलाहाबाद अकबर का किला है, ये भी ध्यान रखना, ठीक है। चलिए, अकबर का किला पूछा जाता है स्टैटिक में आपके उत्तर प्रदेश में। अगला क्वेश्चन देखते हैं, हाल ही में कहां पर पानी की अहमियत समझाने के लिए दुनिया का पहला जल विश्वविद्यालय खोला गया है? दुनिया की पहली वाटर यूनिवर्सिटी, ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। बताइए, वाटर यूनिवर्सिटी दुनिया की पहली है, क्योंकि पूरी दुनिया भर में हम लोग पहले हैं जो वाटर यूनिवर्सिटी, वाटर के बारे में अवेयरनेस फैलाएंगे, अच्छी अच्छी चीजें बताएंगे, वाटर को कंजर्व कैसे किया जाए, वाटर संरक्षण कैसे किया जाए, इसके बारे में अवेयरनेस फैलाएंगे, इन सब के लिए खोला गया है। कहाँ है ये भैया? हमीरपुर में। हमीरपुर उत्तर प्रदेश का ही एक जिला है, उत्तर प्रदेश का ही एक जिला है हमीरपुर, और वहां पर जल विश्वविद्यालय खोला गया है पहला, ठीक है। चलिए अगला, एमएसएमई क्षेत्र में महत्वपूर्ण योगदानकर्ता के रूप में शीर्ष राज्य कौन बनकर आया है? शीर्ष राज्य एमएसएमई क्षेत्र में महत्वपूर्ण योगदानकर्ता के रूप में, एमएसएमई यानी micro small and medium enterprises, ठीक है ना, सूक्ष्म लघु और मध्यम उद्योग। तो इसके लिए इसके क्षेत्र में महत्वपूर्ण योगदानकर्ता कौन सा राज्य है? तो आपको सिंपली क्या करना है ना, जो पॉपुलेशन के हिसाब से राज्य है उसी को आप कैटेगराइज कर दो। जैसे सबसे ज्यादा पॉपुलेशन कहाँ का है? उत्तर प्रदेश का, उत्तर प्रदेश का लगा देना। सबसे नंबर वन पर है उत्तर प्रदेश एमएसएमई के महत्वपूर्ण योगदानकर्ता के रूप में। क्वेश्चन समझ लो, मतलब ये हुआ कि कहाँ पर छोटे और लघु उद्योग इतने ज्यादा हैं कि उनका उपयोग, उनका योगदान जो है जीडीपी में उस राज्य में ज्यादा है, तो एमएसएमई में उत्तर प्रदेश का सबसे ज्यादा है, ठीक है। दूसरे स्थान पर है कौन? महाराष्ट्र। दूसरे स्थान पर महाराष्ट्र है और थर्ड पर है तमिलनाडु, ठीक है, याद रखना जी। एमएसएमई दिवस पूछा जाएगा। <coughs> एमएसएमई दिवस कब मनाया जाता है? तो एमएसएमई दिवस मनाया जाता है साथियों 27 जून को, 27 जून को, ठीक है, याद रहेगा। चलिए आगे, हाल ही में किस शहर ने सबसे लंबी सोलर लाइट लाइन स्थापित करने का विश्व रिकॉर्ड बनाया है? तो सबसे लंबी solar line light solar light line स्थापित करने का विश्व रिकॉर्ड बनाया दोस्तों किसने? अयोध्या ने, अयोध्या ने, ठीक है ना, श्री राम नगरी अयोध्या में जो कि सबसे लंबी सोलर लाइन लाइट स्थापित की जा रही है दुनिया की, ठीक है। गुप्तार घाट से ये शुरू होगी और नया घाट तक होगी, ठीक है। गुप्तार घाट से, गुप्तार घाट से, घाट से नया घाट, ठीक है, अयोध्या, अयोध्या। जैसा कि मैंने आपको बताया, अयोध्या श्री राम मंदिर से बहुत सारे क्वेश्चन बनेंगे। हाल ही में थ्री डी शहरी स्थानिक डिजिटल ट्विन विकसित करने वाला भारत का पहला शहर कौन बन गया है? तो थ्री डी शहरी स्थानिक डिजिटल ट्विन स्थापित करने वाला पहला भारत का शहर कौन बन गया है? उत्तर प्रदेश का ही शहर है, और वो शहर है कौन? अयोध्या नहीं, ये है वाराणसी। वाराणसी, ध्यान रहे, डिजिटल थ्री डी शहरी स्थानिक डिजिटल ट्विन स्थापित किया है, मतलब कि थ्री डी मैप पूरा बनाया हुआ है, ठीक है ना, पूरा थ्री डी मैपिंग की गई है पूरे पूरे शहर की, और ये पहला बन गया है वाराणसी में ऐसा किया गया है। अब थ्री डी प्रिंटिंग की बात आई है, थ्री डी प्रिंटिंग की बात आई है तो मैं आपको हमेशा कुछ पॉइंट्स याद कराता हूँ, याद रख लेना ये सभी। अच्छा, अब यूपी स्पेशल पढ़ रहे हो, उत्तर प्रदेश पुलिस वाले बच्चे या किसी भी एग्जाम के बच्चे, तो इसका मतलब ये नहीं है कि केवल यूपी का ही पूछेगा आपसे, नेशनल का नहीं पूछेगा। यूपी भी तो भारत में है, तो भारत वाले भी क्वेश्चन आपको पढ़ने हैं, ठीक है ना। इसको जितना लिंक कर पाओ उतना लिंक करके पढ़ो। थ्री डी प्रिंटिंग से रिलेटेड मैंने बहुत सारी चीजें आपको बताई हैं, जैसे अगर पूछा जाए पहले थ्री डी प्रिंटेड मंदिर पहला कौन सा, पहला, यहाँ पर मैं पहला लिख दे रहा हूँ सब जगह, पहला कॉमन समझिएगा, ठीक है ना, पहला, पहला यहाँ कॉमन है। Three D printed, three D printed मंदिर, तो आप बताओगे थ्री डी प्रिंटेड मंदिर पहला वाला कहाँ पर है भाई, कहाँ बना है? तेलंगाना। तेलंगाना में पहला थ्री डी प्रिंटेड मंदिर बनाया गया है। और पूछे जाए आपसे कि बताओ पहला three D printed post office कहाँ है, three D printed post office कहाँ है? तो पहला three D printed post office कहाँ बताओगे? जल्दी बताते रहो कमेंट करके। बेंगलुरु कर्नाटक, बेंगलुरु कर्नाटक, ठीक है। अच्छा, थ्री डी प्रिंटेड मंदिर आ गया, मस्जिद भी जान लो। थ्री डी प्रिंटेड मस्जिद कहाँ है? पहला थ्री डी प्रिंटेड मस्जिद कहाँ बना है? तो कहाँ बताओगे? बताओगे सऊदी अरब में बना है। कहाँ पर? सऊदी अरब में बना है, ठीक है जी। अच्छा, पूछ लिया आपसे कि पहला थ्री डी प्रिंटेड बता दो रॉकेट कौन सा है, किसने लॉन्च किया? पहला थ्री डी प्रिंटेड रॉकेट, तो आप बताओगे भारत ने लॉन्च किया, और भारत की अग्निकुल, अग्निकुल, अग्निकुल कॉस्मोस इस कंपनी ने लॉन्च किया। रॉकेट का नाम अगर पूछेगा तो रॉकेट का नाम याद रखना, इस रॉकेट का नाम अगर पूछेगा तो आप बता देना अग्निबाण, अग्निबाण, ठीक है जी, अग्निबाण लॉन्च किया है अग्निकुल कॉस्मोस ने। ये पहला थ्री डी प्रिंटेड रॉकेट है। ये थ्री डी प्रिंटिंग से रिलेटेड क्वेश्चन है, इसको याद रखना बहुत इंपॉर्टेंट है आपके लिए। ठीक है जी, आगे बढ़ें। अगला, वीडियो को लाइक कर देना, चैनल पर नए आए हो चैनल को सब्सक्राइब कर देना। सबसे बेस्ट क्वालिटी का करंट अफेयर आपको मैं प्रोवाइड करता हूँ। लेट में प्रोवाइड करूंगा, हो सकता है ना प्रोवाइड करूं, हो सकता है बहुत लेट में प्रोवाइड करूं, लेकिन जब भी आऊँगा क्वालिटी कंटेंट के साथ आऊँगा। फर्जी कंटेंट पढ़ाना हमारी प्राथमिकता नहीं है। जो देते हैं ओरिजिनल देते हैं। आठ साल से करंट अफेयर आपको देख रहे हैं, दे रहे हैं, शिकायत कभी नहीं आई है ऐसी कि क्वेश्चन एग्जाम में नहीं बने। ठीक है, जब मुझे लगता है कि इसमें आ, हम उतना कंटेंट नहीं दे पाएंगे तो उस चीज़ को मैं शुरू ही नहीं करता हूँ। जिसको जिसको मैंने शुरू किया, जिसमें मैंने कंटेंट दिया, उसमें हंड्रेड परसेंट क्वेश्चन फंसे हुए हैं। ठीक है ना, या आप उठाकर इतिहास देख लोगे अपने या फिर सीनियर वगैरह से पूछ करके पता कर सकते हो। बार बार मैं प्रचार नहीं करता हूँ, लेकिन देख रहा हूँ कि ना ना प्रचार करने की वजह से पीछे जाता जा रहा हूँ, इसलिए अब झूम के प्रचार करेंगे। ठीक है, चलिए आप लोग भी सपोर्ट करिएगा, आप लोग भी रिकमेंड करना शुरू कीजिए। हाल ही में किसने अयोध्या राम मंदिर का डाक टिकट जारी किया है? अयोध्या राम मंदिर का डाक टिकट किसने जारी किया है? तो इसको जारी किया है दोस्तों प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी ने। अयोध्या मंदिर पर डाक टिकट ये जारी किया गया है। इसमें भगवान राम, भगवान हनुमान, जटायु और भी ऐसे बहुत सारे उसमें टिकट बने हुए हैं। ठीक है ना, चलिए तो अयोध्या राम मंदिर पर ये लॉन्च किए हुए हैं। अगला, अच्छा ये क्वेश्चन आपसे बेसिक क्वेश्चन है, मतलब पूछ लिया जाएगा। चलो बताओ अयोध्या शहर, अब इतना बार चर्चे में आ रहा है अयोध्या शहर, तो बताओ अयोध्या अयोध्या किस नदी के किनारे, किस नदी के किनारे बसा है, के किनारे बसा है? कमेंट करके बताओ, कमेंट करके बताओ। ऑप्शन दे रहा हूं, ऐसे नहीं तुरंत बता लोगे, मुझे पता है, लेकिन ऑप्शन दे रहा हूं। चलो ऑप्शन, ऑप्शन एक गंगा, ऑप्शन दो घाघरा, ऑप्शन तीन गोदावरी, ऑप्शन चार सोन नदी, सोन नदी। चलो हो गए ना कंफ्यूज, करो अब। सब लोग सरयू नदी तुरंत सोच लिए होंगे, अरे डुबकी लगाए हैं हम सरयू नदी में। बताओ कौन सा इनमें से है जिस जिसके किनारे अयोध्या बसा हुआ है? कमेंट करके जरूर बताना, जिसका सही आएगा उसको मैं हार्ट दे दूंगा, ठीक है ना। चला मैं चलिए बाकी लोग समझ जाना कि किसका सही आंसर है। Interoperable criminal justice system ICJS के उपयोग में कौन सा राज्य शीर्ष है? भाई साठ लाख को छांटना है उनको, साठ लाख को छांट करके, चालीस पचास लाख को छांट करके उनको कितने में करना है? साठ हजार की वैकेंसी में करना है। तो क्वेश्चन तो कुछ ना घुमा के पूछेंगे ही ना। इंटरऑपरेबल क्रिमिनल जस्टिस सिस्टम में कौन सा राज्य शीर्ष पर रहा है? चूंकि मैं यहाँ पर उत्तर प्रदेश का करंट अफेयर पढ़ा रहा हूँ तो बाय डिफॉल्ट उत्तर प्रदेश ही होगा टॉप पर, है ना। तो इंटरऑपरेबल क्रिमिनल जस्टिस रिपोर्ट आई है और इसमें उत्तर प्रदेश शीर्ष पर है। अब देखिए इस रिपोर्ट की खास बात क्या है, रिपोर्ट जारी कौन करता है, ये रिपोर्ट जारी कौन करता है, जारी करता कौन है? तो आप बताओगे गृह मंत्रालय, गृह मंत्रालय जो है ये इस रिपोर्ट को जारी करता है, interoperable criminal justice system report. अब इस रिपोर्ट को किसकी, किसके आदेश पर जारी किया जाता है? तो आप बताओगे सुप्रीम कोर्ट के आदेश पर। सुप्रीम कोर्ट के आदेश पर जारी किया जाता है कि भाई जरा बताओ किस राज्य में किस हिसाब से जस्टिस सिस्टम चल रहा है, क्रिमिनल पर वहां पर रिपोर्ट्स दायर किए जा रहे हैं, लिखे जा रहे हैं कि नहीं लिखे जा रहे हैं, पता आ रहा है, पता लग रहा है पीड़ित आ रहा है उसको मारकर भगा दिया जा रहा है इस थाने में, ऐसा तो नहीं हो रहा है। इस मामले में रिपोर्ट आई तो उसमें पता चला भाई योगी के राज्य में उत्तर प्रदेश में बड़े अच्छे से ये interoperable criminal justice system चल रहा है, मतलब सभी राज्यों के अपेक्षा टॉप पर चल रहा है, तो ये याद रखना, ठीक है जी। आगे, किस कंपनी ने शून्य कार्बन उत्सर्जन वाले हाइड्रोजन कुकिंग का प्रदर्शन किया? किस कंपनी के द्वारा प्रदर्शन किया गया? अब आप कहोगे इसमें उत्तर प्रदेश कहाँ है? है उत्तर प्रदेश। एक्चुअली में ये जो, ये जो प्रदर्शन किया गया है, ये जो कहें कि प्रयोग किया गया है, ये नोएडा में किया गया है, ठीक है ना, नोएडा में किया गया है। और नोएडा जो है उत्तर प्रदेश में है, ठीक है, गौतम बुद्ध नगर, गौतम बुद्ध नगर नोएडा का नाम है ना, गौतम, गौतम बुद्ध नगर, याद रखना, ठीक है। गौतम बुद्ध नगर ऑप्शन दिए रहे तो नोएडा समझना, नोएडा दिया रहे तो गौतम बुद्ध नगर समझना। शून्य कार्बन उत्सर्जन वाला हाइड्रोजन कुकिंग प्रदर्शन किया है किसने? एनटीपीसी ने। एनटीपीसी यानी कि ये रेलवे वाली एनटीपीसी नहीं, नॉन टेक्निकल पॉपुलर कैटेगरी वाला नहीं, National Thermal Power Corporation of India, जो कि एक है महारत्न कंपनी, ठीक है ना, महारत्न कंपनी है ये, महारत्न कंपनी है, 1975 में स्थापना हुई थी, नई दिल्ली में हेडक्वार्टर है और गुरदीप सिंह इसके अध्यक्ष हैं, सिंह इसके महानिदेशक हैं, ठीक है। चलिए, तो एनटीपीसी ने, क्लियर है, आगे बढ़ते हैं। अगला, हाल ही में इंडो इस्लामिक कल्चरल फाउंडेशन ने कहां पर मस्जिद बिन अब्दुल्ला नामक मस्जिद निर्माण करने की घोषणा की है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये भी। इंडो इस्लामिक कल्चर फाउंडेशन के द्वारा मंदिर मोहम्मद मस्जिद मोहम्मद बिन अब्दुल्ला नाम की मस्जिद निर्माण की जा रही है। कहां पर निर्माण की जाएगी? तो आप कहोगे अयोध्या में। जी हाँ, बिल्कुल सही सुना आपने। 2019 में जब फैसला आया था, 2019 में जब कोर्ट का आदेश आया था, भगवान राम मंदिर के पर आदेश आया था, तो उसमें 5 एकड़ की जमीन दी गई थी मुस्लिम पक्ष को भी, याद होगा आपको। तो 5 एकड़ की जो जमीन दी गई थी वहां पर बनना था मस्जिद और हॉस्पिटल बनने थे 500 बेड के, ठीक है ना। क्या बनना था? देखो ये कहाँ पर दी गई थी जमीन, ध्यान रखना, 5 एकड़ की जमीन दी गई थी। और कहाँ दी गई थी ये, कहाँ दी गई थी? तो अयोध्या जिले के ही, अयोध्या जिले के ही धन्नीपुर में, धन्नीपुर, धन्नीपुर अयोध्या में, धन्नीपुर अयोध्या में दी गई थी पांच एकड़ की जमीन, ठीक है जी। अब पांच एकड़ की जमीन पर अभी तक वहां कुछ नहीं बना, 500 बेड का हॉस्पिटल बनना था और एक मस्जिद बननी थी, अभी तक कुछ नहीं बना। तो जब ये राम मंदिर का उद्घाटन हो गया तो एक फाउंडेशन आता है, इंडो इस्लामिक कल्चर फाउंडेशन, ये सामने आता है और इसने ये कहा कि भाई हम बनवाएंगे यहाँ मस्जिद, और इस मस्जिद का नाम क्या होगा? मस्जिद मोहम्मद बिन अब्दुल्ला। ध्यान रहे, मस्जिद का नाम भी पूछा जाएगा, फाउंडेशन का नाम भी पूछा जाएगा। कहाँ पर बन रही है? अयोध्या में धन्नीपुर गांव में, जहां पांच एकड़ जमीन मिली थी, आवंटित की गई थी, ठीक है। अगला, यूपी सरकार ने कहां पर उत्तर प्रदेश की पहली जल मेट्रो सेवा या कहें वाटर मेट्रो सेवा शुरू की है? यूपी की पहली। अब यहीं ध्यान रखना, अगर पूछा जाए भारत की पहली मेट्रो, <coughs> भारत की पहली वाटर मेट्रो पूछा जाए तो क्या बताओगे? भारत की पहली वाटर मेट्रो पूछेगा तो क्या बताओगे? तब आप बताओगे ये कोच्चि में, कहां पर भाई? कोच्चि में, केरल में है, ठीक है। और अगर पूछा जाए उत्तर प्रदेश की पहली वाटर मेट्रो तो भैया सारा कुछ उठा करके दे दिए कहां पर? अयोध्या में। अयोध्या में, अयोध्या में वाटर मेट्रो उत्तर प्रदेश की पहली शुरू की गई है। वाटर टैक्सी पूछा जाए तो आप बताओगे महाराष्ट्र मुंबई में। वाटर टैक्सी अगर पूछा जाए, वाटर टैक्सी पूछा जाए तो आप बताओगे मुंबई में। मुंबई में वाटर टैक्सी, कोच्चि में वाटर मेट्रो। उत्तर प्रदेश का पहला वाटर मेट्रो अयोध्या में। एक और चीज ले लो, अंडर वाटर मेट्रो पूछा जाए तो क्या बताओगे? अंडर वाटर मेट्रो पूछा जाए तो क्या बताओगे? अंडर वाटर मेट्रो पूछा जाए तो आप बताओगे हुगली नदी के अंदर बना है कोलकाता में, ठीक है ना। कोलकाता में, कोलकाता में पश्चिम बंगाल में हुगली नदी के अंदर, हुगली नदी पर बना है क्या? अंडर वाटर मेट्रो, देश का पहला, ठीक है, याद रहेगा सब। चलो अगला, बाकी मेट्रो की शुरुआत उन्नीस सौ चौरासी में कोलकाता में ही की गई थी। दो हज़ार दो में, अच्छा ये यूपी वाला है तो भाई बता ही देते हैं ना। देखो मेट्रो की शुरुआत उन्नीस सौ चौरासी में की गई थी कोलकाता मेट्रो के रूप में। दो हज़ार दो में दिल्ली मेट्रो की शुरुआत हुई। कूद करके आते हैं यूपी में। यूपी में मेट्रो की शुरुआत दो हज़ार सोलह में हुई। उस समय उत्तर प्रदेश के सीएम थे अखिलेश यादव जी, उन्होंने इसका उद्घाटन किया था। उत्तर प्रदेश में दो हज़ार सोलह से मेट्रो चल रही है, ठीक है। दूसरी बात, उत्तर प्रदेश में जब ये चल रही है, मेट्रो मैन ऑफ इंडिया कौन कहे जाते हैं ये भी ध्यान रखना। यूपी में मेट्रो याद रखना, उत्तर प्रदेश प्रदेश में मेट्रो की शुरुआत कब हुई ये पूछा जाएगा। मेट्रो की शुरुआत कब हुई तो आप बताओगे दो हज़ार सोलह में हुई साहब। कहाँ से? लखनऊ मेट्रो के रूप में, लखनऊ मेट्रो के रूप में। मेट्रो जो है केंद्र सरकार और राज्य सरकार का ज्वाइंट वेंचर है, फिफ्टी फिफ्टी परसेंट की ज्वाइंट वेंचर, वेंचर है। उत्तर प्रदेश मेट्रो की शुरुआत दो हज़ार सोलह में लखनऊ से की गई। और दूसरी बात ये, मेट्रो मैन ऑफ इंडिया पूछा जाएगा, मेट्रो मैन ऑफ इंडिया ऑफ इंडिया किसे कहा जाता है? तो आप बताना ई श्रीधरन, ई श्रीधरन, ठीक है ना। एक क्वेश्चन आपका बन गया। चलिए आगे बढ़ते हैं जी। हाल ही में किस राज्य सरकार ने पेइंग गेस्ट योजना शुरू की? पेइंग गेस्ट योजना अयोध्या में जब श्री राम मंदिर का उद्घाटन था 22 जनवरी को, मंदिर का उद्घाटन कब हुआ था? मंदिर उद्घाटन कब हुआ था? उद्घाटन कब हुआ था? तो हुआ था ये 22 जनवरी। श्री राम मंदिर उद्घाटन कब हुआ था? 22 जनवरी 2024 को, ठीक है जी। तो जब उद्घाटन था तो उस टाइम पर भीड़ बहुत ज्यादा आ गई थी, होटल्स वगैरह सब फुल चल रहे थे, उतने होटल्स बने नहीं थे। ऐसे में राज्य सरकार ने पेइंग गेस्ट योजना शुरू की। यहाँ पर इस योजना के तहत क्या होता था, जो वहां के निवासी हैं, जिनके घर में एक दो रूम खाली हैं, वो एक दो रूम को, दो रूम चार रूम या जितना जिसका खाली है, वो पेइंग गेस्ट योजना के तहत उसको किराए पर उठा सकते हैं, ठीक है ना। इस योजना के तहत तो इसमें रजिस्टर करना होता था, उत्तर प्रदेश सरकार ने ये शुरू की थी, इसमें रजिस्टर करना होता था और पेइंग गेस्ट मतलब गेस्ट आकर के पे करके इसका रूम का मतलब एक दिन वहां पर ठहरने का व्यवस्था ले सकता था, ठीक है। तो ये शुरू की गई थी। चलो आगे, उत्तर प्रदेश के किस स्थान के बेसन के लड्डू को जीआई टैग दिया गया? भैया बेसन के लड्डू तो हनुमानगढ़ी का बहुत फेमस है, है ना, हनुमानगढ़ी का फेमस है। और हनुमानगढ़ी कहाँ पर? हनुमानगढ़ी मैंने आपको शुरुआत में बताया ना, अगर क्वेश्चन बनेगा ना तो समझ लो 10 क्वेश्चन में 5 से 6 क्वेश्चन अयोध्या से बनना तय है, ठीक है ना। तो इसलिए बहुत डीप में पढ़ के जाना। एक और चीज, मैंने अयोध्या राम मंदिर पर एक वीडियो दी थी टॉप 25 क्वेश्चन की, कोशिश करना सर्च करके वो भी देख लेना, अभी तो बहुत टाइम है तो देख लेना उसको। हनुमानगढ़ी के, हनुमानगढ़ी कहाँ पड़ता है? अयोध्या में। अयोध्या में हनुमानगढ़ी के लड्डू को, जो कि बेसन का लड्डू होता है, उसको जीआई टैग मिला है। जीआई टैग यानी जियोग्राफिकल इंडिकेशन टैग, इसके बारे में तो आपको सब कुछ पता ही होना चाहिए। 1999 में बिल लाया गया था, 2003 में जाकर एक्ट बना। पहला दार्जिलिंग की चाय बनी पहला जीआई टैग पाने वाला प्रोडक्ट, ठीक है। नोट्स ले लो, फटाफट से लिखते चलो, बहुत सारे फैक्ट मैं वैसे ही बोल दे रहा हूँ, उनको सबको नोट डाउन करते रहो। वीडियो को एक दो बार देख लेना, ठीक है। वीडियो अभी देख लो एक दो बार, एग्जाम से पहले बार फिर देख लेना, बहुत इंपॉर्टेंट है। इसको डाउनलोड करके रख सकते हो या शेयर करके रख सकते हो, ठीक है। डाउनलोड कर लोगे तो हमारा व्यू नहीं बढ़ेगा और अभी आ, मतलब कि फायदा कम होगा, डाउनलोड नहीं करोगे तो थोड़ा सा हमारा फायदा हो जाएगा, ठीक है। चलो, लेकिन देख लेना दो बार, भूलना मत। तो ये हो गया जी हनुमानगढ़ी अयोध्या में। एक और बात मैं बता दूं आपको, आ, हाँ, हनुमान जी जब भी जाना पड़ता है अयोध्या राम मंदिर दर्शन करने तो हनुमान जी के यहाँ पहले हाजिरी लगानी होती है। आगे बढ़ने से पहले आपको एक और इन्फॉर्मेशन देना चाहूँगा, जो लोग रेलवे के एस्पिरेंट हैं, रेलवे एग्जाम की जो लोग तैयारी कर रहे हैं, उनके लिए ये ई बुक लाई गई है साइंस की। साइंस की ई बुक है, 1100 प्लस क्वेश्चन है इसमें, ए फोर साइज में है, प्रिंटेबल है। बहुत सारे लोग हैं ना ई बुक प्रोवाइड करते हैं तो एप्लीकेशन में प्रोवाइड करते हैं, उसको लोग न डाउनलोड कर पाते हैं न प्रिंट करा पाते हैं, लेकिन हमारे यहाँ ऐसा नहीं है। आपको व्हाट्सएप पर ही ई बुक भेज दी जाएगी, जाकर खूब प्रिंट आउट करो, अपने यार दोस्तों में बांटो, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। इसको आप ले करके पढ़ सकते हो। एक बार पढ़ोगे आपको समझ में आ जाएगा कितना बेहतरीन कंटेंट है इसमें। ऑब्जेक्टिव थ्योरी प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन एक्सप्लेनेशन के साथ, जहां पर न्यूमेरिकल जरूरत वहां न्यूमेरिकल, जहां फिगर जरूरत वहां फिगर, ई बुक आपको तैयार करके दी गई है। और लास्ट सिक्स मंथ की तो अभी ई बुक आ ही गई है। हमारी जो भी ई बुक आती है वो दोनों लैंग्वेज में आती है, हिंदी और इंग्लिश दोनों में, तो चाहे हिंदी वाले बच्चे हों चाहे इंग्लिश वाले, दोनों इसका फायदा उठा सकते हैं। अर्धवार्षिकी भी आ गई है, अगर आपको पढ़ना है तो अर्धवार्षिकी से भी आप पढ़ सकते हो। आगे, और इसी नंबर पर व्हाट्सएप करना आपको, जिससे आपको ये ई बुक मिले, ठीक है। ये नंबर नोट डाउन कर लो, seven two three five nine three nine four six seven. इस पर व्हाट्सएप करोगे, क्यू आर कोड भेजा जाएगा, उस क्यू आर कोड पर पेमेंट करके आपको ई बुक मिल जाएगी, ठीक है। आगे, हाल ही में यूपी सरकार ने कन्या सुमंगला योजना के तहत अनुदान राशि को पंद्रह हजार से बढ़ाकर के कितना कर दिया गया है? उत्तर प्रदेश सरकार कन्या सुमंगला योजना की अनुदान राशि को बढ़ाया है, ये पंद्रह हजार से बढ़ा करके कर दिया कितना? पच्चीस हजार। कन्या सुमंगला योजना आप जानते हो विभिन्न चरणों में, विभिन्न चरणों में बेटी पैदा होने पर, बेटी के जन्म पर, जन्म होने पर, होने पर, पर, पर इस योजना का फायदा उठाया जा सकता है, मतलब जाता है कई चरणों में। जैसे पैदा हुई तब उसमें दिए जाएंगे दो हजार रुपये, इसके बाद फिर उसको कुछ टीके लगे एक साल के अंतर्गत, तो उन टीकों के आधार पर तब दिए जाएंगे कुछ। उसके बाद जब वो पहली क्लास में एडमिशन होता है उसका कक्षा में, तब मिलता है। पांचवी क्लास में जब एडमिशन हो गया, छठी क्लास में एडमिशन होगा, नाइन्थ क्लास में एडमिशन होगा, या ग्रेजुएशन में जब एडमिशन होगा, तो ऐसे ऐसे पाँच से छः चरणों में टोटल पच्चीस हजार रुपये प्रोवाइड किए जाते हैं उस कन्या के गार्जियन को, ठीक है। तो ये है कन्या सुमंगला योजना। अगला, किस फाउंडेशन ने नोएडा एयरपोर्ट के पास आदि योगी शिव की 242 फीट ऊंची प्रतिमा बनाने की घोषणा की हुई है? बताइए किस फाउंडेशन के द्वारा ये किया गया है? नोएडा एयरपोर्ट के पास बनेगा। नोएडा एयरपोर्ट जो है पहले ये था जेवर एयरपोर्ट के नाम से जाना जाता था, जेवर एयरपोर्ट इसका था पुराना नाम, पुराना नाम, ठीक है ना। और अब इसका नाम क्या हो गया? नोएडा इंटरनेशनल एयरपोर्ट। उत्तर प्रदेश में पांच इंटरनेशनल एयरपोर्ट हैं और सबसे ज्यादा इंटरनेशनल एयरपोर्ट वाला है उत्तर प्रदेश राज्य, ठीक है। जब मैं स्टैटिक कराऊंगा बिल्कुल आपके एग्जाम से बिल्कुल करीब, ठीक है, आप अभी सब सब्जेक्ट पढ़ो आराम से, बाकी के सारे सब्जेक्ट तैयार करो। करंट अफेयर अभी मैं करा दे रहा हूँ, स्टैटिक gk आने वाले कुछ दिनों में करा दूंगा आपका। तो आप इन दोनों के लिए हमारे ऊपर निर्भर हो जाओ, बिल्कुल बेहतरीन ढंग से जो जो मैं बताऊं वही वही जा करके बैठ जाना एग्जाम में, हंड्रेड परसेंट करके आओगे और करके आओगे तो यहाँ पर कमेंट करके बताना, ठीक है। चलिए, तो नोएडा इंटरनेशनल एयरपोर्ट का नाम जेवर, सॉरी पहले था जेवर एयरपोर्ट, अब हो गया नोएडा इंटरनेशनल एयरपोर्ट। पांच एयरपोर्ट हैं यूपी में, पांच एयरपोर्ट हैं, तेरह एक्सप्रेसवेज बन रहे हैं, जो भी चीजें हैं सब आपको बताई जाएंगी, ठीक है। चलिए स्टैटिक gk में वो सब बताया जाएगा। पांच इंटरनेशनल एयरपोर्ट याद रख लो। एक तो आपका लखनऊ में है, लखनऊ में जो है उसे कहते हैं चौधरी चरण सिंह, ठीक है, चौधरी चरण सिंह, चौधरी चरण सिंह International airport, international airport Lucknow में है, लखनऊ, ठीक है जी। उसके बाद अगर पूछा जाए लाल बहादुर शास्त्री कहाँ पर, देखो नाम याद रखना गुरु, लाल बहादुर शास्त्री, लाल बहादुर शास्त्री इंटरनेशनल एयरपोर्ट कहाँ पर है? तो इंटरनेशनल एयरपोर्ट है वाराणसी में, बाबतपुर वाराणसी में है। नाम याद रखना क्योंकि नाम ही पूछा जाएगा, ठीक है। इसके बाद Kushinagar airport, Kushinagar international airport कहाँ पर है? तो ये कुशीनगर में है, उत्तर प्रदेश का ही जिला है। मर्यादा पुरुषोत्तम श्री राम अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा, मर्यादा पुरुषोत्तम, पुरुषोत्तम श्री राम इंटरनेशनल एयरपोर्ट कहाँ है? अयोध्या में है, अयोध्या में है। और पांचवा मैंने आपको बताया जे एयरपोर्ट। तो ये पांचवा हुआ, पहला, दूसरा, तीसरा, चौथा, ये पांचवा, पांच इंटरनेशनल एयरपोर्ट वाला इकलौता राज्य है उत्तर प्रदेश। आ जाते हैं इस क्वेश्चन पर। आदि योगी शिव की 242 फीट ऊंची प्रतिमा बनाई जाएगी। आदि योगी शिव आप देखते हो कर्नाटक में है ना एक आदि योगी की, तो ऐसी ही यहाँ पर बनाई जाएगी 242 फीट ऊंची प्रतिमा। कौन बना रहा है? तो ईसा फाउंडेशन बना रहा है, ईसा फाउंडेशन, ठीक है ना, ठीक है। सदगुरु जी का नाम सुने हो, उन्हीं का है फाउंडेशन। अगला, हाल ही में किस शहर को अपशिष्ट जल प्रबंधन के लिए जल योद्धा शहर के रूप में मान्यता मिली है? जल योद्धा, वाटर वॉरियर, वाटर वॉरियर का मान्यता मिला है किस शहर को अपशिष्ट जल के प्रबंधन के लिए, जो अपशिष्ट जल होते हैं उसका बेहतर मैनेजमेंट के लिए। कौन सा? तो देखो कौन सा हो सकता है, उत्तर प्रदेश पढ़ा रहे हैं, उत्तर प्रदेश का नोएडा, नोएडा शहर जो है इसको वाटर वॉरियर का अवार्ड मिला है। हाल ही में किस राज्य सरकार ने देश में पहली बार सेमीकंडक्टर पॉलिसी लॉन्च की? सेमीकंडक्टर पॉलिसी, देखो सेमीकंडक्टर पॉलिसी गुजरात लाने वाला था लेकिन उत्तर प्रदेश ला दिया। समझ में आई बात? गुजरात लाने वाला था, उत्तर प्रदेश ने लागू कर दिया। तो उत्तर प्रदेश जो है, उत्तर प्रदेश लागू किया है, लागू कर दिया है सेमीकंडक्टर पॉलिसी, सेमीकंडक्टर पॉलिसी, ठीक है। तो उत्तर प्रदेश लगा देना। गुजरात अगर बनेगा तो सेकंड बनेगा, क्योंकि ये घोषणा कर चुका है गुजरात भी ऑलरेडी ही कि लाएंगे। तो पहली बार सेमीकंडक्टर पॉलिसी लॉन्च किया, सेमीकंडक्टर पॉलिसी। इसके अलावा लखनऊ में ये एक आईटी, लखनऊ में एक एआई शहर भी बना रहे हैं, लखनऊ में एआई शहर भी बना रहे हैं लखनऊ में, ठीक है। अभी <coughs> एससीआर की भी घोषणा की गई है, स्टेट कैपिटल रीजन, लखनऊ में कुछ और आसपास के जिलों को मिलाकर स्टेट कैपिटल रीजन बनाया जाएगा। ठीक वैसे ही जैसे दिल्ली एनसीआर है, नेशनल कैपिटल रीजन है, वैसे ये स्टेट कैपिटल रीजन होगा। इन सब के बारे में आगे आने वाले एपिसोड में आपको सब कवर कराया जाएगा। उत्तर प्रदेश एआई शहर, पहला एआई शहर बनेगा भारत में, सिंगापुर के आधार पर मॉडल पर लखनऊ में बनाया जाएगा। ठीक है जी, याद रहेगा। चलिए आज का आखिरी क्वेश्चन देख लेते हैं, बाकी अगले एपिसोड में कवर कराएंगे। फरवरी 2024 में पीएम मोदी ने कहां पर श्री कल्कि धाम मंदिर की आधारशिला रखी? तो एक कल्कि धाम मंदिर बन रहा है कल्कि, अभी कल्कि एक मूवी भी आई थी, तो इस मूवी में यही बताया गया था भगवान कल्कि के बारे में। हालांकि भगवान कल्कि जो हैं, ये ऐसा नहीं एक मूवी के बाद ही सबको पता चला, इसके पहले भी बातें ही है ना। भगवान कल्कि को दोस्तों भगवान विष्णु का, भगवान विष्णु का, विष्णु का दसवां अवतार माना जाता है, दसवां अवतार माना जाता है। तो इनका एक मंदिर बन रहा है श्री कल्कि धाम मंदिर, इसका, इसकी आधारशिला रखी है पीएम मोदी ने। और ये कहाँ बन रहा है, बहुत इंपॉर्टेंट है, ये उत्तर प्रदेश के संभल में बन रहा है। कहाँ पर? उत्तर प्रदेश के संभल में बन रहा है, उत्तर प्रदेश का ही जिला है संभल, यहाँ पर बन रहा है श्री कल्कि धाम मंदिर। याद रहेगा जी, याद रहेगा। चलिए तो ये अच्छा, ये प्रमोद कृष्णम इसके, इसके अध्यक्ष है ना इस मंदिर के ट्रस्ट के, तो प्रमोद कृष्णम, प्रमोद आचार्य प्रमोद, आचार्य प्रमोद कृष्णम पहले कांग्रेस में थे, उसके बाद अब बीजेपी में आ गए, है ना। तो ये कल्कि धाम मंदिर के मुख्य पुजारी हैं, ठीक है ना, मुख्य पुजारी हैं, मुख्य पुजारी हैं। और पीएम मोदी ने इस मंदिर की आधारशिला रखी है। क्लियर? आज की इस क्लास में इतना ही। कैसी लगी क्लास आप लोग कमेंट करके जरूर बताना। कुछ पल्ले पड़ा कि नहीं, थोड़ा बहुत यूपी करंट अफेयर से डर खत्म हुआ कि नहीं, आपका डर जो भी है सब मैं पूरा खत्म करूंगा। स्टैटिक gk भी जब करा दूंगा ना तो बिल्कुल अपने आप में एकदम कॉन्फिडेंस आ जाएगा। आप कॉन्फिडेंस से जाओगे वहाँ एग्जाम देने और वहाँ पर जय माहिष्मती बोल करके बम फोड़ के आओगे, ठीक है। बाकी बस इतना ही। वीडियो को लाइक शेयर वगैरह कर देना, कैसी लगी है बताना जरूर कमेंट करके, और शेयर जरूर करना साथियों, शेयर जरूर करना, जरूर से जरूर, क्योंकि जितना अच्छा रिस्पॉन्स आएगा मेरा कॉन्फिडेंस बढ़ेगा, इस एपिसोड पर और ज़्यादा वीडियोस में दूंगा। तो एक काम करो, स्टेटस लगा दो अपने सब जगह पर। ये मत सोचना कि अरे तो कंपटीशन बढ़ जाएगा ऐसा वैसा, भाई साठ लोग लाख लोग हैं, कहीं ना कहीं तो ढूंढेंगे ही, लेकिन आपको शेयर करना है, ठीक है ना। तो आपको जो है शेयरिंग इज केयरिंग, आप ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को जोड़िए जिससे इस पर और एपिसोड बनाओ। यकीन मानो ऐसे ऐसे एपिसोड दूंगा जो कहीं पर आपको नहीं मिलेंगे, बस आपको शेयर करना है। शेयर करोगे तो इस पर अच्छे व्यूज आएंगे, तो अच्छे व्यूज आएंगे तो अच्छा रिस्पॉन्स मिलेगा, तो मैं इस पर फोकस हो जाऊंगा, ठीक है ना। चलिए, थैंक यू सो मच, जय हिंद, वंदे मातरम।